हेलो दोस्तो आप सभी लोगों का अपने यूटूब चेह पर बहुत बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा नुस्का लेकर आया हूँ जो आपके चेहरे के दाख दब्बे काले निसान च्छाहियां चुरूयां सभी को दूर कर देगा और आपके चेहरे को काफी तेजी से गोरा बनाएगा दोस्तो ये नुस्का असर्दान वसका है इस नुस्के में हमने जो भी चियांका इस्तेमाल किया है सारी की सारी चीहां ही एकदम नेचुरली चीहां हैं इनसे आपको किसी भी प्रकागा कोई भी side effect ने होता है दोस्तो आज के समय में गोरा रंपाना हर कोई चाता है हर कोई चाता है उसके चेरे पर कोई भी दाग दब्बे ना हो ना ही उसका चेहरा काला हो तो दोस्तो आज मैं आपके लिए एक एसा नुसका लेकर आया हूँ जो आपके चेहरे की सभी विमारियों खत्म कर देगा और आपको तेजी से गुरा बन देगा तो दोस्तो चले जानते हैं क्या ही नुसका आगे भरने से पहले दोस्तों आप सभी से मेरी एक रुक्वेस्ट है कि अगर आप नभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब रहें साथी दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें तो दोस्तों इसनुसके में आपको सबसे पहले जुरूत पड़ेगी एक खाली बाउल की आपको एक खाली साथ सुतरा बाउल लेना है और इस बाउल के अंदर सबसे पहले जोची लेनी आपको वह दूस्तों टमाटर का रस आपको दोस्तो एक टमाटर लेना है और उसे कद्दूकस कर लेना है जो कि है मेरे पाइघ देखना दोस्तो मैंने इसे कद्दूकस करके इसका रस निकालके तयारा कहु Pakistani में है दोस्तो टमाटर के रस में प्राकर्स्तिक टत्तों और विटामीन पाय आते हैं एकने और एकने स्टार को posted 가까 साफ करने को मदद्ध करते हैं टमाटर होगे Natural Acid होता है जो हमारे चेरे के लिए हमारे चेरे से दाग काशा सब्सक्राइर इसके बद आपको अगली चीरे लेनी है इतना असा हल्दी पाउडर आपको दोस्तो इसमें इतना सा हल्दी पाउडर एड़ करना है दोस्तो आपको बता दें कि हल्दी कई तरह से तुचा की देखवाल के लिए फायदे मन्द होती है यह बिंपल्स पैदा करने वाले वेक्टरिया को मारती है हल्दी मुवास्य के दाग दभमों को दूर करती है यह एंटी deputy option बरबूर होती है जो भरतियों उन्रों के लच्छणों को दूर करने में सायता करती है जाता घरों में घरोली नुर्षकों के रूप में तुचा पर निखाल लाने के लिए हल्दी का प्रयोग किया आता है इसके बाद दोस्तो अगली चीज़ जो आपको लेनी है वो दोस्तो धही आपको इसमें एक चमज धही का एड़ करना है और अब दोस्तो आपको इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है दोस्तो धही हमारी तुचा के लिए काफिल फाइलमन होता है धही तुचा में मौस्चराइज का काम करता है इसमें मौझूद लेक्टिक ऐसेट तुचा पर फेसिल मास्क की तरह कार्य करता है इसके अलावा यह तुचा के बीतर छूपी गंदगी को भार कर चेरे के दाग दब्बे और जुरियां आदि से मुक्ति दलाता है तुचा को मौलायम बनाता है तो दोस्तो इस तरीके से आपको इसका पेस्ट बनाके त्यार कर लेना है अब दोस्तो इस पेस्ट को यह चेरे पर लगाने का तरीका दोस्तो वो यह है आप जो उंग्रियों से इस पेस्ट को लें और अपने चेरे पूपर इस तरीके से एपलाई करें पूरी चेरे को उपर दोस्तो आपको इसे अच्छे से लगा लेना है और कम से कम आपको सूखने तक ऐसे ही लगा हो छोड़ देना है जब यह सूख जाएगा तब आपको इसे साला पानी से दुबर साफ कर देना है दोस्तो इस उपायोगा हपते में एक बार जरू करें ऐसा करने से आपके चेरे के दाग दब्बे जाईयां चुरियां सभी दूर हो याएंगे और आपका चेरे काफी साफ सुतरा और सुन्दर बनेगा तो दोस्तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो काफी एच्छा लाओगा आप इस वीडियो को ज्यादा से आपने दूस्तों सेर करें वीडियो को लाइक करें और मेरे यूटूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें लिस्ते के नेनी वीडियो नेनी जानतारी आप तक पहुंचती रहें मैं आपके लिफ फिल आम कुछ ऐसा वीडियो तब तक के लिए दूस्तों बाइबाए